जय श्री कृष्ण। राधे राधे दोस्तों, जन्माष्टमी का त्योहार भक्तों के बीच बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया गया। अब जन्माष्टमी के बाद भगवान कृष्ण की प्रिय राधा रानी का पर्व राधाअष्टमी मनाया जाएगा। जिस तरह भगवान कृष्ण के जन्मोत्सव के रूप में जन्माष्टमी होती है, ठीक उसी तरह राधा रानी के जन्मोत्सव के रूप में राधाअष्टमी का त्योहार मनाया जाता है। खासकर मथुरा, वृंदावन और बरसाना में इसे धूमधाम से मनाया जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार राधा रानी का जन्म भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को हुआ था। इस साल राधाअष्टमी 23 सितंबर को मनाई जा रही है। पुराणों का मत है कि देवी राधा भगवान श्री कृष्ण से 11 महीने बड़ी थी। वीडियो आगे शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल तो सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे ऊपर डिटेल्स मिलते रहे और कमेंट में राधे राधे जरूर बोल दीजिए। राधाअष्टमी पर राधा रानी और भगवान कृष्ण की पूजा आराधना की जाती है। मान्यता है कि राधाअष्टमी का व्रत व पूजन करने से घर पर सुख समृद्धि, शांति और खुशहाली आती है। श्री कृष्ण को राधा जी के बगैर अधूरा माना गया है। राधा जी के साथ में श्री कृष्ण की पूजा करने से दोहरा फल मिलता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार radha ashtami की पूजा करने से विवाहित महिलाओं को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है और अविवाहितों को मनचाहा जीवन साथी प्राप्त होता है। व्यक्ति के जीवन में हमेशा सुख शांति बनी रहती है। लोक मान्यता है कि राधा का जन्म वृषभानु और उनकी पत्नी कीर्ति से हुआ था, जो गोकुल के पास रावल गांव में रहते थे। देवी राधा का जन्म माता के गर्भ में नहीं हुआ था, जबकि कीर्ति द्वारा देवी योगमाया की पूजा करने के बाद कन्या प्राप्ति हुई थी। radha ashtami तिथि 2023 भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि की शुरुआत 22 सितंबर 2023 को दोपहर शून्य एक बजकर पैंतीस मिनट पर हो रही है। अगले दिन 23 सितंबर 2023 को दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट पर इस तिथि का समापन होगा। उदया तिथि के आधार पर राधाअष्टमी का पर्व 23 सितंबर को है। इस दिन राधा रानी की पूजा दोपहर में की जाती है। radha ashtami पूजा मुहूर्त 23 सितंबर को radha ashtami वाले दिन राधा रानी की पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर शून्य एक मिनट से दोपहर शून्य एक बजकर छब्बीस मिनट तक है। radha ashtami का महत्व। मान्यता है कि राधा के बिना कृष्ण जी की पूजा अधूरी मानी गई है। जो लोग कृष्ण जन्माष्टमी का व्रत रखते हैं, उन्हें राधा रानी के जन्मोत्सव यानी radha ashtami पर भी व्रत रखना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि radha ashtami के व्रत के बिना कृष्ण जन्माष्टमी के व्रत का पूरा फल प्राप्त नहीं होता है। इस दिन व्रत और पूजन करने वालों को सभी सुखों की प्राप्ति होती है। पद्म पुराण में बताया गया है कि इस व्रत को करने से एक हजार एकादशी व्रत के बराबर फल मिलता है।
पद्म पुराण के अनुसार श्री वृषभानु जी यज्ञ भूमि साफ कर रहे थे तो उन्हें भूमि कन्या रूप में श्री राधा प्राप्त हुई। ये भी माना जाता है कि विष्णु के अवतार के साथ अन्य देवताओं ने भी अवतार लिया। वैकुंठ में स्थित लक्ष्मी जी राधा रूप में अवतरित हुई। ये भी कहा जाता है कि वृषभानु जी को एक सुंदर शीतल सरोवर में सुनहरे कमल में एक दिव्य कन्या लेटी हुई मिली। वे उसे घर ले आए, लेकिन वो बालिका आंखें खोलने को राजी ही नहीं थी। पिता और माता ने समझा कि वे देख नहीं सकती, लेकिन जब बाल रूप में श्री कृष्ण उनके घर आए तब उन्होंने अपनी आंखें खोली। राधा वृषभानु नामक वैश्य गोप की पुत्री थी। उनकी माता का नाम कीर्ति था। उनका नाम वृषभानु कुमारी पड़ा। बरसाना राधा के पिता वृषभानु का निवास स्थान था। कुछ विद्वान मानते हैं कि राधा जी का जन्म यमुना के निकट स्थित रावल ग्राम में हुआ था और बाद में उनके पिता बरसाना में बस गए, लेकिन अधिकतर मानते हैं कि उनका जन्म बरसाना में हुआ था। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान श्री कृष्ण की प्रिया राधा रानी का जन्म माता के गर्भ से नहीं हुआ, बल्कि वो वृषभानु जी की तपोभूमि से प्रकट हुई थी। ब्रह्मवैवर्त पुराण में देवी राधा के जन्म से संबंधित एक कथा का वर्णन मिलता है। भगवान श्री कृष्ण का निवास गोलोक में है। जहाँ कान्हा रहते हैं वहीं उनके सभी अनुयायी और प्रियजन भी रहते हैं। स्वयं राधा श्री कृष्ण के साथ गोलोक में निवास करती हैं। एक बार देवी राधा गोलोक में नहीं थी। उस समय श्री कृष्ण अपनी एक सखी विराजा के साथ गोलोक में विहार कर रहे थे। राधा जी को जब इस बात की सूचना मिली तब वो क्रोधित हो गई और तुरंत श्री कृष्ण के पास जा पहुंची। वहां उन्होंने कान्हा के प्रति अपना क्रोध प्रकट किया और उन्हें भला बुरा कहने लगी। श्री कृष्ण के प्रति राधा का क्रोध देखकर कान्हा के मित्र श्रीदामा को बुरा लगा और उन्होंने राधा को पृथ्वी पर जन्म लेने का शाप दे दिया। राधा को इस तरह क्रोधित देखकर विराजा वहां से नदी रूप में चली गई। इस शाप के बाद देवी राधा ने श्रीदामा को राक्षस कुल में जन्म लेने का शाप दे दिया। देवी राधा के शाप के कारण ही श्रीदामा ने शंखचूड़ राक्षस के रूप में जन्म लिया। वही राक्षस जो भगवान विष्णु का अनन्य भक्त बना और देवी राधा ने वृषभानु जी की पुत्री के रूप में पृथ्वी पर जन्म लिया। लेकिन राधा वृषभानु जी की पत्नी देवी कीर्ति के गर्भ से नहीं जन्मी। जब श्रीदामा और राधा ने एक दूसरे को शाप दे दिया तब श्री कृष्ण ने आकर राधा से कहा कि आपको पृथ्वी पर देवी कीर्ति और वृषभानु जी की पुत्री के रूप में रहना है। वहां आपका विवाह रायण नामक एक वैश्य से होगा। रायण मेरा ही अंशावतार होगा और पृथ्वी पर भी आप मेरी प्रिया बनकर रहेंगी। उस रूप में हमें विछोह का दर्द सहना होगा। अब आप पृथ्वी पर जन्म लेने की तैयारी करें। देवी राधा को अयोनिजा भी कहा जाता है। सांसारिक दृष्टि में देवी कीर्ति गर्भवती हुई और उन्हें प्रसव भी हुआ, लेकिन देवी कीर्ति के गर्भ में योगमाया की प्रेरणा से वायु का प्रवेश हुआ और उन्होंने वायु को ही जन्म दिया। जब वो प्रसव पीड़ा से गुजर रही थी, उसी समय वहां देवी राधा कन्या के रूप में प्रकट हो गई। radha ashtami पूजा विधि।
राधाअष्टमी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और साफ कपड़े पहने लें। फिर पूजा स्थल पर एक कलश में जल भरकर रखें। एक चौकी में लाल या पीले रंग का कपड़ा बिछाएं और इसमें राधा रानी जी की प्रतिमा स्थापित करें। राधा रानी को पंचामृत से स्नान कराएं और सुंदर वस्त्र व आभूषणों से श्रृंगार करें। पूजा में फल, फूल और मिष्ठान चढ़ाएं। इस दिन राधा रानी के साथ श्री कृष्ण की भी पूजा जरूर करें। पूजा में राधा कृष्ण के मंत्रों का जाप करें और कथा सुनें। आखिर में राधा कृष्ण की आरती करें। राधाअष्टमी पर पूजा और व्रत करने से श्री कृष्ण भी प्रसन्न होकर आशीर्वाद देते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर करें और श्री कृष्ण और राधा जी के लिए राधे राधे जरूर लिखें।